हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेल्थ अगस्त से लेकर एटीन्थ अगस्त तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। Aries आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक बहुत ज़बरदस्त एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसके लिए काफ़ी मोटिवेटेड भी रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इस एंथुजियाज्म, इस एक्साइटमेंट के सब Aries के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई ऐसी चीज़ हो रही है जो आप बहुत टाइम से डिज़ायर कर रहे थे और उसको आप किसी लेवल पे अचीव कर पा रहे हैं, या फिर उस डायरेक्शन में चीज़ें बहुत पॉजिटिवली आगे बढ़ रही हैं और ये चीज़ आपको एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट दे रहा है। क्योंकि ये क्वीन का कार्ड है, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जो आपको बहुत मोटिवेट कर रही हैं, बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट कर रही हैं और इनकी वजह से एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस कर रहे हैं और बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप अपने गोल मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है कि अगर थोड़ा सा भी सेल्फ डाउट आपको आए तो आपने तुरंत उसको चेक करके करेक्ट करना है। एक बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस के साथ चीज़ों को डील करना है, क्योंकि कॉन्फिडेंस ही हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम्स या फिर बहुत सारी चीज़ों का एक हल होता है और यही कॉन्फिडेंस हमें बहुत सारी चीज़ें अचीव करने में भी मदद करता है। तो ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी अगर मैसेज इस कार्ड का देखें तो यही है कि आपने खुद पे डाउट नहीं करना है, कॉन्फिडेंटली चीज़ों को डील करना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ब्रूम। अब ब्रूम के लिटरल मीनिंग को अगर हम हिंदी में देखें तो होता है झाड़ू, और झाड़ू किसके लिए होता है? सफाई करने के लिए, क्लीनिंग करने के लिए। तो कुछ ऐसा ही इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो ये जो सफाई है ये सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने घर में सफाई करना चाह रहे हैं, हो सकता है कि घर का कोई कोना है, जैसे कितनी बारी you know terrace होती है, स्टोर रूम होता है या फिर कोई रूम होता है जिसमें हम चीज़ें डंप करते रहते हैं और एक दिन हमें लगता है कि बस बहुत हो गया, कहीं ना कहीं ये चीज़ हमें बॉदर कर रही है और इसको हमने आज क्लीन करना ही करना है। तो फिर से कहूँगी कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने घर की सफाई कर रहे हैं या घर के किसी कोने को साफ़ कर रहे हैं या ऑफिस वर्क प्लेस को आप साफ़ करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है जो भी जो you know at times mind में क्लटर आ जाता है, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं, एक दुविधा होती है, एक उलझन होती है। इस वीक आपको लग रहा है कि बस इस क्लटर को जो मन में आया हुआ है इसको you know clear करना है, इसकी सफाई करनी है। कुछ के लिए हो सकता है कि you know life में, रिलेशनशिप में कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, आपको लग रहा है बस इनको रिजॉल्व करना है, इनको ठीक ठाक करना है। और देखिए जब हम घर की भी सफाई करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें रियलाइज़ होता है कि हमें नहीं चाहिए, हमने रखी हुई हैं अपनी कबर्ड में, अपने घर में, और बहुत सारी चीज़ों को हम अपने घर से निकाल देते हैं। You know मैं तो ऐसे ही करती हूँ, जब भी भी स्टोर रूम या कोई भी चीज़ सफा करते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने दिखती हैं जो हमें नहीं चाहिए होती, लेकिन हमने अपने घर में रखी होती हैं, अपने रूम में रखी होती हैं। तो इसी तरीके से देखिए जब आप किसी भी लाइफ के एरिया की सफाई करते हैं, अब माइंड को अगर आप क्लियर करते हैं तो बहुत सारे ऐसे थॉट्स, बहुत सारे ऐसे बिलीफ सिस्टम्स मिलेंगे जो आपको होल्ड बैक कर रहे हैं, जो आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, जो कहीं ना कहीं आपको पीछे की तरफ खींच रहे हैं, आप उनको क्लियर कर रहे हैं। या फिर you know life में कुछ चीज़ें हैं, कोई कनेक्शन हो सकता है या कोई भी चीज़ हो सकती है जो आपको लग रहा है कि आपको सर्व नहीं कर रही है, आपको होल्ड बैक कर रही है, पीछे की तरफ खींच रही है। तो इस वीक, क्योंकि देखिए ये Weekly रीडिंग है, ये आपकी पूरी लाइफ की रीडिंग नहीं है, आप उसको किसी लेवल पे क्लियर करते हुए चल रहे हैं, यानी कि आप इस वीक इतना उनसे कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, इतना उनसे बातचीत नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा you know again broader level के लिए अगर हम देखें तो जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं उनको आप let go करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, और जो नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं उनको आप welcome करना चाह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए अगर इसी चीज़ को आप अप्लाई करते हैं ये वीक अच्छा जाएगा। लेकिन अगर सफाई किसी चीज़ की करने की ज़रूरत है, वो आपके घर का कोई एरिया हो सकता है, आपके थॉट्स हो सकते हैं, नेगेटिव थॉट्स हो सकते हैं, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स हो सकते हैं, रिलेशनशिप में कोई ऐसा कनेक्शन हो सकता है जो बहुत टॉक्सिसिटी क्रिएट कर रहा है और आप नहीं उसको क्लियर करते हैं, नहीं इस वीक you know उस चीज़ को आप एंड करते हैं, तो फिर आप परेशान होंगे। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है। तो कोई एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन या फिर रिवॉर्ड आपको मिल रहा है, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि आप क्या करें जिससे कि आपको ये अप्रिसिएशन, ये रिकग्निशन मिले और आप उसके लिए एफर्ट कर रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में मेंटल वर्क ज़्यादा हो सकता है। होता है ना कभी-कभी हमें माइंड से रिलेटेड काम ज़्यादा करना पड़ता है या फिर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ज़्यादा काम होता है, तो उस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ओवरऑल भी कहीं बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि भाई इमोशनल नहीं होना है, सेंटिमेंटल नहीं होना है। हो सकता है पीछे इमोशनल होने की वजह से आप थोड़ा सा परेशान हुए, आप थोड़ा सा हर्ट हुए, तो इस वीक काफ़ी क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट अगर पीछे किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो रहे थे तो इस वीक एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, अपने लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं। और पावर पोजीशन अथॉरिटी या तो आपको मिल रही है या फिर आप चाह रहे हैं, या फिर कोई अथॉरिटेटिव फिगर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, ज़्यादा बातचीत हो रही है, आप किसी अथॉरिटेटिव फिगर को उनकी किसी इशू में हेल्प कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, या फिर आपको ये हेल्प सपोर्ट किसी अथॉरिटेटिव फिगर से मिलता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं गवर्नमेंट पॉलिटिशियंस को भी रिप्रेजेंट करता है, तो कुछ के लिए हो सकता है कि गवर्नमेंट ऑफिसर से या किसी पॉलिटिशियन से किसी भी लेवल पे आपको काम पड़ रहा है या फिर उनके साथ आपकी कोई डीलिंग रह रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो आप बहुत तेज़ी से, बहुत स्पीड से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं एंड इन द प्रोसेस थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं, और अगर ऐसा आप पाएँ Taurus तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इमीडिएट एक्शन लेना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम इम्पल्सिव होते हैं तो हम अच्छे से सोच नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं और ऐसे में हमारे डिसीजंस, चॉइसेस रॉन्ग हो सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और आप उनके साथ अपनी स्पीड को मैच करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई काम है, उसकी डेडलाइन नज़दीक आ रही है और आपको लग रहा है कि भाई अभी तो आप उसे कंप्लीट ही नहीं कर पाए, तो इस चीज़ को लेकर एक हफड़ तफड़ रह रही है। होता है ना, फॉर एग्जाम्पल कोई सेलिब्रेशन है, अब वो you know चार दिन बाद है और आपको बहुत सारी उसकी तैयारी करनी है, तो बहुत सारी चीज़ें आपको करनी है, इसलिए थोड़ा सा हफड़ तफड़ महसूस कर रहे हैं। या फिर देखिए ओवरऑल के लिए एक कार्ड ये भी कहता है कि बहुत सारी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ या फिर अच्छी चीज़ें एक साथ आ गई हैं, आपको समझ में ही नहीं आ रहा कि आप किसको प्रायोरिटाइज़ करें, आप किसको पहले करें, किसको बाद में करें। तो देखिए इन्हीं सब चीज़ों की वजह से कुछ हफड़ तफड़, कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह सकते हैं। Eight of wands is not a negative card, तो नेगेटिव कुछ भी नहीं हो रहा है, लेकिन जब जैसे मैंने अभी आपको बताया बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, हफड़ तफड़ हो जाती है, समझ में नहीं आता पहले क्या करें बाद में क्या करें, तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस या तो हो रही है या फिर आप उसी डायरेक्शन में बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप इस वीक एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। आप चुपचाप बैठ के मंज़र को या अपने मकसद को देख नहीं रहे हैं, फिर से कहूँगी जो भी रिक्वायर्ड है वो करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है डिटैच। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि अगर आप किसी भी चीज़, इंसान के साथ बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप थोड़ा सा डिटैच हों, क्योंकि देखिए दुख के दो कारण हैं, एक अटैचमेंट, एक एक्सपेक्टेशन। और जब ये दोनों चीज़ों को हम let go करते हैं, let go I don't know is the right word, मतलब हम नहीं अपने ऊपर हावी होने देते हैं, तो हमारी ज़िंदगी बड़े सुकून से, बड़े पीस से चलती है। ये डिटैचमेंट किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है, लेकिन ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट में किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड माइंड से आपको चलने के लिए कह रहा है, इमोशंस को अपने ऊपर हावी नहीं होने देने के लिए कह रहा है। और यही आप लोगों के लिए गाइडेंस भी है कि आप थोड़ा सा you know एक अटैच डिटैचमेंट के साथ चीज़ों को डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ बेज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं जो आपको परेशान कर सकते हैं, और कहीं देखिए एक कन्फ्यूजन, एक हेल्पलेस, एक होपलेस वाली एनर्जीज भी आप महसूस कर सकते हैं। अब इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, छोटी मोटी चीज़ें हमें परेशान कर रही होती हैं। और देखिए बियॉन्ड द पॉइंट जो भी हमारे एक्सटर्नल फ्रंट में हो रहा है उसको हम कैसे डील करते हैं वही डिटरमिन करता है कि उस सिचुएशन में हम कितना परेशान होंगे। यानी कि जो भी प्रॉब्लम है अगर हम उसी पे ही फोकस करते रहते हैं, उसी पे ही अटेंशन देते रहते हैं, तो हमारी प्रॉब्लम बढ़ती रहती है। और जब हम प्रॉब्लम से अपना फोकस हटा के जो भी उसका सोल्यूशन है या फिर कैसे हम इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं, कैसे हम चीज़ों को बेटर कर सकते हैं, उस पर फोकस करते हैं, हमें उसी चीज़ का हल मिलता है, हम उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं और फिर हम बेटर भी फील करते हैं। तो इस वीक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि आप थोड़ा सा एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ चीज़ों को डील करें और ओवर थिंक ना करें, क्योंकि देखिए ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग ये दोनों बहुत साथ साथ रहते हैं।
जब भी, भी हम ओवर थिंक कर रहे होते हैं, आप इस चीज़ को आजमा आजमा के देख लें, आप देखेंगे कि नेगेटिव थॉट्स आपके मन में आ रहे हैं। तो बहुत ख्याल रखना है कि आप ओवर थिंकिंग वाले मोड में ना जाएं, पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें और जो भी चीज़ है या फिर प्रॉब्लम है आप उस पर फोकस ना करें, उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं उस पर फोकस करें। ऐसा करेंगे इस वीक को बेहतर करेंगे और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए चैरियट का कार्ड है। चैरियट का कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है और कहीं पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। सबसे पहली चीज़ इस वीक या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर ट्रैवल से रिलेटेड आपकी प्लानिंग रह सकती है। और अगर ट्रैवल नहीं कर रहे हैं तो कहीं you know आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। पीछे स्पेसिफिकली अगर पर्सनल फ्रंट में किसी सिचुएशन में आप बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे, एक स्टक एनर्जीज थी, तो इस वीक उसमें से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और जो भी इशू मसले अगर हैं तो आप सब चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में ले लेते हुए बहुत ही कॉन्फिडेंटली फिर से मैं कहूँगी आगे बढ़ रहे हैं। ग्रोथ प्रोग्रेस पे आपका फोकस है और कहीं ग्रोथ प्रोग्रेस मिलती हुई भी दिख रही है। जिस भी चीज़ के लिए पीछे आपने बहुत एफर्ट लिए, बहुत मेहनत करी, उसी से रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट या तो आपको मिल रहा है या फिर इस वीक आपको ऐसा लग सकता है यस वो पॉजिटिव आउटकम आपको मिल जाएगा और यही चीज़ आपको बहुत एक अच्छी फीलिंग भी देती हुई दिख रही है। All in all personal front अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में कैसे आप चीज़ों को डील करते हैं वो डिटरमिन करेगा कि आपका प्रोफेशनल फ्रंट अच्छा जाएगा या बुरा जाएगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए रीच आउट का कार्ड है। अब देखिए रीच आउट का कार्ड बहुत क्लियर आपको मैसेज दे रहा है कि कोई भी इशू प्रॉब्लम है, आपको नहीं समझ में आ रहा कि आप इसको कैसे डील करें, तो आपने you know ज़बरदस्ती उसमें अपने आप को उलझाना नहीं है, आपने बहुत ज़्यादा उसमें अपने आप को परेशान नहीं करना है। जो भी इंसान आपको हेल्प कर सकते हैं, जो भी इंसान आपको गाइड कर सकते हैं या किसी भी तरीके से फिर से मैं कहूँगी हेल्प कर सकते हैं, आप उनको रीच आउट करें। और ये गाइडेंस किसी भी फ्रंट के लिए हो सकती है, लेकिन प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा एक कन्फ्यूजन रह सकता है। अब देखिए इस कन्फ्यूजन के सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि शायद आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं या फिर कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेना है और आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप किस चीज़ को चूज़ करें, आप क्या डिसीजन, क्या चॉइस लें। और हो सकता है कि कुछ कैंसेरियंस इमेजिनरी वर्ल्ड में ज़्यादा रह रहे हैं, यानी कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसी से रिलेटेड आप ख्वाब देख रहे हैं, विजन क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स उनको अचीव करने के लिए नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ कैंसेरियंस तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और देखिए दूसरी चीज़, कहीं ये कार्ड कहता है कि आप अपने वर्क पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं, उतना कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। अब यहाँ पर भी देखिए रीज़न सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेंगे, लेकिन अगर ऐसा भी आप पाएँ तो कैसे आप अपना फोकस बरकरार कर सकते हैं, कैसे you know अपने गोल, अपने मकसद पे कॉन्सेंट्रेट करके आप उस डायरेक्शन में आगे बढ़ सकते हैं, इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड का कार्ड है। The world is one of the positive card in the deck और ये कार्ड कहीं एक पॉजिटिव ब्यूटीफुल एनर्जीज ही पर्सनल फ्रंट में रहने की बात करता है, क्योंकि फिर से कहूँगी वर्ल्ड का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी हो रही है, यानी कि कुछ के लिए अगेन आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, या सिंपली you know आप पासपोर्ट वीज़ा से रिलेटेड भी कोई काम कर रहे हैं तो भी ये वर्ल्ड कार्ड की एनर्जीज हैं। तो इस तरीके के you know चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। और दूसरी बात, ये कार्ड किसी एक फेज़ के, किसी एक लेवल के कंप्लीट होने की भी बात करता है, नए फेज़ नए लेवल के स्टार्ट होने की बात करता है। तो एक पॉजिटिव एंडिंग बिगनिंग किसी भी तरीके की रह सकती है। अब देखिए ये Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़ी चीज़ें नहीं रहेंगी, छोटी-मोटी चीज़ें जिन पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे वो कंप्लीट हो रही हैं, किसी चीज़ को लेकर क्लोजर चाह रहे थे तो एक क्लोजर आपको मिल रहा है और आपको काफ़ी एक एप्रिसिएशन, रिकग्निशन आपके लव्ड वंस, क्लोज वन से मिलता हुआ दिख रहा है। एक बहुत एकम्प्लिश्ड वाली फीलिंग आप इस वीक महसूस कर सकते हैं। यस, ये आपने अचीव किया। और you know again ये वीक पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। और प्रोफेशनल फ्रंट में आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कैसे चीज़ों को डील कर रहे हैं। अगर आप ये जो डिस्ट्रैक्शन हो रही है, ये जो एक फोकस नहीं कर पा रहे हैं, इसी एनर्जी में चलते रहेंगे आगे तो फिर आप एंड ऑफ द वीक या फिर आगे चल के थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। थोड़ा सा मतलब हमें लगता है ना कि यार उस टाइम को हमने अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया, हम और अच्छे से चीज़ें कर सकते थे, हम उन्हें उस टाइम डिसीजन क्यों नहीं लिया। तो इस तरीके का जो एक चीज़ हमें परेशान करती है वो रहेंगी। और अगर आपने थोड़ा सा अपना फोकस बरकरार कर लिया और जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको अपने साइड में कर दिया, जो डिसीजन, जो चॉइस आप लेना चाहते हैं उसको ले लिया, तो प्रोफेशनल फ्रंट में भी ये वीक अच्छा रहेगा। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए ब्लॉसम का कार्ड है। ब्लॉसम का कार्ड कहीं खिलने की बात करता है, जो भी अच्छी चीज़ें उनको एंजॉय करने की बात करता है। तो या तो आप ऐसा कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो ये कार्ड आपको एडवाइस दे रहा है कि जो भी अच्छी चीज़ें हैं आप उनको अच्छे से एंजॉय करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी चीज़ को लेकर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक बर्डन, एक प्रेशर आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि Tarot Guidance के लिए होता है। इस कार्ड से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। दूसरी बात, ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, बहुत ही छोटी मोटी चीज़ें होती हैं। तो देखिए इस कार्ड से अगर हम गाइडेंस लें तो ये कार्ड कहता है शायद आपने ना खुद को बहुत सारी चीज़ों में इन्वॉल्व करा हुआ है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। जितना काम आप कर सकते हैं आप उससे भी ज़्यादा काम कर रहे हैं, आप रेस्ट नहीं ले रहे हैं, आप you know break नहीं ले रहे हैं। और जब ऐसा करेंगे तो देखिए परेशान तो होंगे ही होंगे। और कितनी बारी उस टाइम हम इस चीज़ को नहीं एहसास कर पाते हैं, लेकिन बाद में जब चीज़ें सिर के ऊपर से निकल जाती हैं फिर बहुत परेशान होते हैं। तो इस वीक अगर आपको महसूस हो रहा है कि आप बहुत थक गए हैं, बहुत ज़्यादा you know आपने अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, तो ज़रूर अपने वर्कलोड को ऑफलोड करें। रबर बैंड का मैं हमेशा आपको एग्जाम्पल देती हूँ कि रबर बैंड को जब आप थोड़ा सा खींचते हैं ना तो ठीक रहता है, लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा खींचते हैं तो वो टूट जाता है। और ऐसे ही जब हम थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा काम करते हैं तो ठीक रहता है, लेकिन जब हम टू मच एक्स्ट्रा काम करते हैं, बिल्कुल भी अगेन मैं कहूँगी ब्रेक नहीं लेते हैं, रेस्ट नहीं लेते हैं, तो फिर हमारी फिज़िकल बॉडी परेशान होना शुरू हो जाती है। तो जो भी फिज़िकल बॉडी सिम्टम्स दे रही है उसको सुने और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ऑफलोड करें, जितना कर सकते हैं उतना करें। और कितनी बारी क्या होता है कि कुछ चीज़ों को हम कन्फ्रंट ही नहीं करते, हमें लगता है खाम खा का मसला होगा, इशू होगा, तो एक्सटर्नल फ्रंट में तो हम चीज़ों को you know नहीं ख़राब होने दे रहे या फिर उस कॉन्फ्लिक्ट को हम अवॉइड कर रहे हैं, लेकिन इंटरनल फ्रंट पे ये चीज़ हमें बॉदर करती रहती है और ये भी हमें प्रेशर देती है, ये भी बर्डन देती है। ऐसा भी कुछ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। अगर you know थोड़ी सी बॉदरेशन, थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्ट एक्सटर्नल फ्रंट में हो रही है, कोई बात नहीं, होने दें, लेकिन जब ये आप डील कर लेंगे ना तो मन में एक सुकून, एक लाइट एनर्जीज महसूस करेंगे। तो इस तरीके से देखिए हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ें इतनी भी डिफ़िकल्ट नहीं हैं जितना कि आपका मन बना रहा है, या फिर आप उनको अवॉइड करने के चक्कर में या कॉन्फ्लिक्ट को या किसी भी चीज़ को अवॉइड करने के चक्कर में नहीं डील कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को भी आप चेक करके करेक्ट करते हैं, यकीन मानिए इस वीक को आप बहुत बेहतरीन कर पाएंगे। और अगर नहीं करा तो फिर तो प्रेशर और बर्डन है ही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए the high priestess का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत एक्टिवली आप पर्सनल फ्रंट में जो भी हो रहा है उसमें खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। थोड़ा सा you know आप अपने आप में ज़्यादा रह, रहते हुए दिख रहे हैं, आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों को लेकर इमोशनल भी हो सकता है हो रहे हों, और कहीं बहुत एक डिज़ायर या बहुत ज़्यादा एक एंथुजियाज़म, एक्साइटमेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप परेशान हो रहे हैं। High priestess is a very positive card. ये कहीं इनर लेवल पे सेटिस्फेक्शन की बात करता है, इनर लेवल पे एक कंटेनमेंट महसूस करने की बात करता है। तो अगर आप विड्रॉ कर रहे हैं चीज़ों से या खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है या फिर कोई इशू, कोई मसला है, it's just that आप अपने आप में बड़े खुश हैं, आपको कोई एक नीड नहीं हो रही है कि आप ज़्यादा सोशलाइज करें या फिर आप ज़्यादा किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व करें। आप मी टाइम चाहते हैं, अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और बहुत एक सुकून, बहुत एक पीस आप चाह रहे हैं और इसी पीस को मेंटेन करने के लिए कुछ चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं। हो सकता है अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस या कोई भी और चीज़ आप अपने किसी लव्ड वन या किसी भी इंसान को इस वीक नहीं शेयर करना चाह रहे हैं, एक सीक्रेसी मेंटेन करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपका कोई लव्ड वन या फिर आपके क्लोज वंस आपसे कोई चीज़ हाइड कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए, high priestess is a positive card, but ये कहीं मटेरियलिस्टिक चीज़ों में बहुत ज़्यादा रमने की या फिर उनको एंजॉय करने की, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ उनको एंजॉय करने की नीड नहीं होने की बात करता है। यानी कि मन ही नहीं कर रहा है यार कि भाई हम खर्चा करें या फिर हम बहुत किसी महंगे रेस्टोरेंट में जाके खाना खाएं या इस तरीके की लग्जरी, इस तरीके का एक चीज़ें करने का आपका मन नहीं कर सकता है। और कहीं अगर आप विड्रॉ करें तो आप उस चीज़ को इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। तो all in all personal front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट आप पे डिपेंड करेगा कि आप कैसे चीज़ों को डील करते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से सैडनेस एंड आइसोलेशन का कार्ड है, तो हो सकता है कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है और ये ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट में I don't see कि कोई इशू, कोई मसला बियॉन्ड द पॉइंट है। अब ये जनरल रीडिंग है तो हो सकता है इक्का दुक्का लोगों के लिए रहे। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी मैंने आपको गाइडेंस दी है आप उसको अप्लाई करें। इनफैक्ट मैंने नहीं, जो कार्ड ने आपको गाइडेंस दी है उसको आप अप्लाई करें तो इस सैडनेस, इस आइसोलेशन को भी आप अपने लाइफ से या इस हफ्ते से दूर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हर्मिट और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं वो एक एंथुजियाज्म, वो एक एक्साइटमेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई खास हलचल, कोई खास एक्टिविटी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं रह रही है, उतना काम नहीं रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप खुद से ही चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आप खुद से ही उतना पार्टिसिपेट नहीं चीज़ों में कर रहे हैं, नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं और कहीं किसी चीज़ की एक खोज, किसी चीज़ की एक सर्च रहती हुई दिख रही है। होता है ना कभी-कभी कि आसपास कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं है, कोई ख़ास मसला नहीं है, सब कुछ ठीक-ठाक ही है, लेकिन फिर भी एक मिसिंग फीलिंग रह रही है, फिर भी वो सेटिस्फेक्शन, वो कंटेंटमेंट हम नहीं महसूस कर रहे हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज हैं। फिर से रिपीट कर दूं, आपके लिए कोई you know problem, issue, मसला नहीं रहता हुआ दिख रहा है, चीज़ें ठीक-ठाक हैं, लेकिन आप ही कहीं you know वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं बहुत इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई चीज़ आपकी खो गई, उसको आप ढूंढ रहे हैं। तो all in all again neutral ये वीक जाता हुआ दिख रहा है, ना कुछ बहुत ग्रेट हो रहा है, ना ही कुछ खराब हो रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जस्टिस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत बैलेंस करके आप चीज़ों को इस वीक डील कर रहे हैं, कहीं माइंड से ज़्यादा चल रहे हैं, लॉजिकली ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। आप सच के साथ रहते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हम इमोशनल हो जाते हैं, सेंटिमेंटल हो जाते हैं और हम कहीं इतना प्यार में, प्यार के मोह में पड़ जाते हैं कि हमें सही चीज़ दिखती ही नहीं है। और ये बहुत ज़्यादा देखिए रिलेशनशिप्स में होता है, खासकर जब हम उस इंसान के साथ बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं या कोई अगर एक्टिविटी भी है, अगर you know हम बहुत ज़्यादा उसको चाह रहे हैं, बहुत एक हमारी डिज़ायर है, तो फिर हम सही गलत को नहीं देख पाते हैं। तो इस वीक कहीं आप बहुत ज़्यादा सही और गलत के हिसाब से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि इमोशंस को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। कोई भी आपकी डिज़ायर है, कोई भी आपकी इच्छा है, उसको भी अगेन अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। बहुत स्ट्रेटेजिकली, बहुत एक प्लानिंग के साथ आप हर काम को करते हुए दिख रहे हैं, बहुत सिस्टमैटिकली, बहुत डिसिप्लिन के साथ चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई मैं कोई बकवास नहीं लूँगा, मैं कोई बकवास नहीं लूँगी, जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है, और इसी तरीके से आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और दूसरी बात देखिए, ये जस्टिस का कार्ड है और इस हिसाब से देखें तो इस वीक आपको ये भी लग सकता है कि भाई जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है बहुत फेयर हो रहा है, ये आप डिज़र्व करते थे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ बहुत अच्छा अच्छा हो रहा है। पीछे अगर आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, तो आपको उतना ही रिजल्ट मिलेगा जितनी आपने मेहनत करी। और अगर आपने पीछे एफर्ट नहीं किया, मेहनत नहीं करी, तो इस वीक आपको वो रिजल्ट, वो आउटकम नहीं मिलेगा। तो बहुत एक फेयर तरीके से चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है तो इक्का दुक्का लोगों के लिए ये भी हो सकता है आप कोर्ट विजिट कर रहे हैं, वकील को विजिट कर रहे हैं, और देखिए उनको विज़िट करने का रीज़न कोई प्रॉब्लम, कोई इशू ज़रूरी नहीं है कि हो। कभी-कभी हम ड्राइविंग लाइसेंस के लिए भी कोर्ट जाना पड़ता है या फिर कोई और पेपर वर्क के लिए भी हमें जज वकील को मिलना पड़ता है, अगेन कोर्ट जाना पड़ता है। तो इस तरीके की चीज़ें रह सकती हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मूविंग ऑन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को लेकर अड़े ना, रिजिड ना हो, एक फ्लेक्सिबल अप्रोच रखें और जितना आप you know आगे बढ़ने पे फोकस करेंगे उतना ही इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। इनफैक्ट मैं कहूँगी all shades of yellow and orange आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज होंगे थर्सडे एंड संडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ इमोशनल चीज़ों को लेकर होने की बात करता है और दूसरी बात कहीं you know past की किसी चीज़ के होने की या फिर पास्ट की किसी चीज़ पे फोकस करने की बात करता है। अब ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपको अपने वर्क से रिलेटेड पास्ट के किसी इंसान से कनेक्ट करना पड़ रहा है या फिर आप कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट से कोई इंसान आपको करंट सिचुएशन में हेल्प कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है या फिर वैसे ही you know आप उनसे कनेक्ट कर रहे हैं, मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर थोड़े से इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। अब देखिए हम लोग इंसान हैं, इमोशनल तो हो ही जाते हैं, इमोशंस नहीं हैं तो फिर you know हम इंसान ही नहीं हुए। लेकिन जब हम इन इमोशंस को अपने ऊपर ओवर पावर होने देते हैं, बहुत ज़्यादा you know emotional चीज़ों को लेकर हो जाते हैं, तब फिर हमारे सोचने समझने की शक्ति नहीं रहती और हम रॉन्ग डिसीजंस, रॉन्ग चॉइसेस लेते हैं। तो फिर से कहूँगी आप इमोशनल हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा भी आपको लगे कि आप इमोशनल होके, सेंटिमेंटल होके डिसीजंस, चॉइसेस ले रहे हैं तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज़ देखिए न्यूट्रल ये वीक रहता हुआ दिख रहा है, बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है, कुछ ख़राब भी नहीं होगा अगर आप अपने इमोशंस को बैलेंस करके चलते हैं। और फिर से कहूँगी पास्ट का कोई इवेंट, कोई इंसान या तो करंट आपकी लाइफ में आ रहा है या फिर पास्ट के किसी इंसान, इवेंट, ऑर्गेनाइजेशन, जॉब या किसी भी चीज़ पे इस वीक आप फोकस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं ना वो आपको नहीं मिल रहा है, किसी लेवल पे चीज़ें अनफेयर हो रही हैं, किसी तरीके का इनजस्टिस हो रहा है। अब देखिए इन सब चीज़ों को सुन के परेशान नहीं होना है क्योंकि ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, छोटी मोटी सी चीज़ें हमें परेशान करती हैं। जैसे होता है ना, हमने किसी इंसान के साथ आउट ऑफ the way जाके किया और जब हमें उनकी ज़रूरत पड़ी तो फिर उन्होंने उस तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं किया या फिर हमारे एफर्ट्स को एक्नॉलेज नहीं किया, तो फिर हम हर्ट हो जाते हैं। हमें लगता है कि भाई ये तो नहीं हम डिज़र्व करते थे। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। किसी चीज़ को लेकर बहुत उम्मीदें हैं, अब यहाँ पर कोई इंसान अगेन हो सकता है, कोई सिचुएशन हो सकती है, कोई सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, तो इस वीक उस तरीके का एक रिजल्ट, आउटकम नहीं आपको मिलता हुआ दिख रहा है या फिर जैसी आपकी उम्मीदें हैं वैसे चीज़ें नहीं होती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट आपको ऐसे लग सकता है लोग आपके पीछे से बातें कर रहे हैं, आपको उतना अप्रिशिएट नहीं कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी जो भी आपने उनके लिए किया या फिर अदरवाइज़ भी आप कर रहे हैं, आपको वो अप्रिसिएशन, वो एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलती हुई दिख रही है। तो अगर आप थोड़ी सी भी अपनी एक्सपेक्टेशंस को इस वीक लो रखते हैं, बहुत ज़्यादा you know किसी भी ऐसी चीज़ में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व करते हैं जहाँ से पहले से ही आपको अच्छी वाइब नहीं आ रही है, आपको अच्छी एक एनर्जी नहीं महसूस कर, हो रही है, आपकी गट फीलिंग आपको मना कर रही है, तो फिर इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ऑब्जर्व का कार्ड है। तो देखिए जो मैंने अभी आपको कहा वही कार्ड भी आपको कह रहा है। ऑब्जर्व का मतलब सिंपली ये होता है कि आपने बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना है, पार्टिसिपेट नहीं करना है, थोड़ा सा पॉज लेकर, बैक सीट लेके चीज़ों को अच्छे से ऑब्जर्व करना है, देखना है, समझना है। और देखिए ये कला अगर हम सीख लें तो फिर अपनी लाइफ को बहुत आसान कर लें, क्योंकि जब हम ज़्यादा बात करते हैं, ज़्यादा you know चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं, तब कहीं सामने वाले के मन में क्या चल रहा है या फिर सिचुएशन क्या है उसको हम उतना नहीं समझ पाते हैं। तो इस वीक फिर से मैं कहूँगी आपने बहुत ही वाइजली चीज़ों को डील करना है। जो भी आप कर रहे हैं उसको डिफरेंट एंगल से भी ज़रूर देखने की, समझने की कोशिश करें। अपना थोड़ा सा नज़रिया बदल के भी चीज़ों को अगेन मैं कहूँगी समझने की कोशिश करें और बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में आप इन्वॉल्व ना हो, पार्टिसिपेट ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हेरोफेंट, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। आप इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। इनफैक्ट आप थोड़ा सा लकीर के फ़कीर भी हो सकते हैं। जो भी ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ें हैं आप उसी के हिसाब से हर चीज़ को करना चाह रहे हैं और कहीं फिर से मैं कहूँगी किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं। इन द प्रोसेस थोड़े से ज़िद्दी हो सकते हैं, थोड़े से स्टबन हो सकते हैं। अब देखिए ये ज़िद, ये स्टबन जब पॉजिटिव होती है तो will power determination कहलाती है, और जब नेगेटिव होती है तो फिर हमें परेशान करती है क्योंकि हम बहुत ही फिक्सेटेड हो जाते हैं। तो थोड़ा सा ख्याल रखें, will power determination है बहुत अच्छी बात है, लेकिन ओवर अगर आप ज़िद्दी हो रहे हैं, स्टबन हो रहे हैं, तो हो सकता है कि आप रिजिड हो रहे हैं और बहुत सारे अपने ऑप्शंस और चॉइसेस को नहीं एक्सप्लोर कर पा रहे हैं। इस चीज़ का ख्याल रखें, कोई बड़े इंसान, अब बड़े सिर्फ you know as में नहीं, औहदे में हो सकते हैं, समझ से हो सकते हैं, नॉलेज से हो सकते हैं, उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है, वो आपसे कनेक्ट कर रहे हैं या फिर आप उनसे कनेक्ट कर रहे हैं।
ओवरऑल देखिए ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी भी आप महसूस कर सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द टॉवर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ये कार्ड किसी लेवल पे रेस्टलेसनेस होने की बात करता है, एक एंक्शियस एनर्जीज की बात करता है। आपको ऐसे लग सकता है कि वो स्टेबिलिटी, वो सिक्योरिटी नहीं है और कहीं बहुत उथल पुथल मन में या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में भी कुछ लोगों के लिए हो सकती है। अब देखिए फिर से ये उथल पुथल सबके लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए हो सकता है बड़ी शिद्दत से, बड़े ही you know मन से आपने कोई काम किया और इस वीक आपको लग रहा है कि वो बिगड़ रहा है, ख़राब हो रहा है। अब देखिए Weekly रीडिंग है तो बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, ये मैं आपको एश्योरेंस दे सकती हूँ। इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है, लेकिन छोटी मोटी चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं, एक उथल पुथल, एक रेस्टलेसनेस क्रिएट कर सकती हैं। कोई चीज़ पे अगेन मैं कहूँगी आपने काम किया वो टूट सकती है, बिखर सकती है किसी भी लेवल पे। फिर से रिपीट कर रही हूँ, ज़ोर दे के कह रही हूँ कि छोटे मोटे ही इशू मसले रहेंगे ज़्यादातर लोगों के लिए, इक्का दुक्का की बात अलग रहेगी। तो बहुत ग्रेट एनर्जीज पर्सनल फ्रंट में नहीं रह रही हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में ठीक ठाक ये वीक जाता हुआ दिख रहा है। इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए मैनिफेस्ट का कार्ड है। अब देखिए प्रोफेशनल पर्सनल दोनों में से किसी भी फ्रंट या फिर दोनों ही फ्रंट्स के लिए गाइडेंस हो सकती है, लेकिन ज़्यादा मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए रहते हुए दिख रही है, क्योंकि मैंने कहा आपको कि एक उथल पुथल रह सकती है। और मैनिफेस्ट का कार्ड एक्चुअली मैं आपको याद दिला रहा है कि जो आप चाहेंगे ना वो आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो जब भी, भी हमारे लाइफ में चीज़ें हमारे हिसाब से ना चल रही हों, हम थोड़ा सा परेशान हो रहे हों, हमने पॉज करके अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करना है। और देखिए उस टाइम पे अगर हम ये अवेयरनेस रख लें, अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करके चेक कर लें, हम देख पाएंगे कि ये जो रेस्टलेसनेस है ना, इसका रूट कॉज एक्सटर्नल फ्रंट में जो चीज़ें ठीक नहीं हो रही वो नहीं है, हमारे थॉट्स जो हम उसको लेके क्रिएट कर रहे हैं और कहीं उसको लेकर जो एक एक्सट्रीम नेगेटिव आउटकम हम अपने माइंड में सोच रहे हैं, उसको रियल मान रहे हैं, वो हमें परेशान कर रहा है। और फिर से कहूँगी इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करेंगे, अपने ऊपर विश्वास रखेंगे, यूनिवर्स के ऊपर विश्वास रखेंगे। और यहाँ पे मैनिफेस्ट का कार्ड कहता है अपनी इस पावर को लेकर रियलाइजेशन रखेंगे कि आपके पास मैनिफेस्टेशन की पावर है, आप जो सोचेंगे जो चाहेंगे उसको मैनिफेस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर नेगेटिव थॉट्स कंटिन्यूसली बार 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 मन में चल रहे हैं तो फिर वही मैनिफेस्ट हो जाएंगे। और थोड़ा सा भी फिर से कहूँगी अवेयरनेस के साथ आप इसको चेक करके करेक्ट करेंगे तो आप अपनी इन्हीं एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। आप कहीं जो चाहते हैं उससे रिलेटेड पॉजिटिव थॉट्स क्रिएट कर पाएंगे और उसको मैनिफेस्ट भी कर पाएंगे।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue, indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। और सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में पैसों का आदान प्रदान रह सकता है। इनफैक्ट किसी भी चीज़ का आदान प्रदान रह सकता है, लेकिन ये मनी का कार्ड है, प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आया है तो ज़्यादा हो सकता है, फिर से मैं कहूँगी पैसों का आदान प्रदान है। जैसे कि अगर आपने किसी से उधार लिया तो इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर अगर आपको उधार चाहिए तो वो भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। पैसा आ रहा है लेकिन पैसा जा भी रहा है। और देखिए ये तो हो गया मनी का आदान प्रदान। और यहाँ पर जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, यानी कि दो एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए, सबके लिए इस पैसे के आदान प्रदान के लिए डिफरेंट सिचुएशंस, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस रहेंगी। इनफैक्ट फिर से कहूँगी ये कार्ड कहता है कि अगर आपको किसी भी तरीके की मेंटल, इमोशनल हेल्प चाहिए किसी से आपको मिल रही है, या फिर किसी कुलीग को वर्कर को चाहिए वो भी मिलती हुई दिख रही है। तो शेयरिंग एंड केयरिंग रहती हुई दिख रही है। कहीं you know फिर से कहूँगी आदान प्रदान किसी भी चीज़ का रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है हम ये कहते हैं कि जो भी आप दे रहे हैं या ले रहे हैं उसमें बैलेंस ज़रूर रखें, क्योंकि जब भी, भी ये बैलेंस बिगड़ता है ना तभी इश्यूज़ और प्रॉब्लम्स होते हैं। मैंने अपनी लाइफ में बड़ी ही मुश्किल से सीखा है that life is all about balance. आप यूनिवर्स को भी देखें ना, आधा दिन आधी रात बनाई, ये अलग बात है कि कभी रात थोड़ी लंबी होती है तो कभी दिन थोड़ा लंबा होता है, इसमें भी देखिए बैलेंस है। तो इसी तरीके से जब हम अपनी लाइफ में भी बैलेंस मेंटेन करके चलते हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं होते हैं। कभी अगर थोड़ा ज़्यादा दे दिया तो फिर कभी ज़्यादा ले भी लें। फिर से कहूँगी ब्रॉडर लेवल के लिए एक बैलेंस बना के रखें, जैसे कि यूनिवर्स, जैसे कि नेचर बनाती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेंटिकल्स के कार्ड हैं और ये कार्ड कहते हैं थोड़ा प्रैक्टिकल, थोड़ा रियलिस्टिक होके आप चीज़ों को डील कर रहे हैं और मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें आपके लिए अहम रह रही हैं। और कहीं पर्सनल फ्रंट में टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप दो चीज़ों के बीच में एक बैलेंस बना रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर भी ये बैलेंस सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है स्पिरिचुअल और मटेरियल वर्ल्ड में एक बैलेंस बना रहे हैं, यानी कि फन मज़ा मस्ती भी कर रहे हैं लेकिन साथ ही साथ मेडिटेशन, स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट, पर्सनल फ्रंट में एक बैलेंस बना रहे हैं। तो देखिए ये दो, जो भी दो एग्जाम्पल्स मेरे माइंड में आए, मैंने आपको कहा सबके लिए ये बैलेंस बनाना दो या दो से ज़्यादा चीज़ों में डिफर करेगा।
और ये कार्ड ये भी कहता है एक से ज़्यादा चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, एक से ज़्यादा चीज़ों को हैंडल कर रहे हैं और थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है, लेकिन आप कर पा रहे हैं। और देखिए ये कार्ड भी कहीं एक्सचेंज की बात करता है, तो मनी का एक्सचेंज हो सकता है, आइडियाज़ का एक्सचेंज हो सकता है, थॉट्स का एक्सचेंज हो सकता है, किसी भी चीज़ का एक्सचेंज हो सकता है। और कहीं ये कार्ड ये भी कहता है कि आप किसी चीज़ को लेकर टू माइंड्स में हैं, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, चॉइस नहीं कर पा रहे हैं, कभी आपको लगता है कि ये करें, कभी आपको लगता है वो करें। और दूसरी एक और चीज़ ये कार्ड कहता है कि कहीं you know in and out आपकी एनर्जीज हो रही हैं, किसी भी चीज़ पे आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कभी बहुत ग्रेट फील करते हैं, कभी थोड़ा सा लो फील करते हैं, कभी बहुत you know आपको लगता है कि आप इमोशनली स्ट्रांग हैं, कभी लगता है कि नहीं इतने इमोशनली स्ट्रांग नहीं हैं, तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। ये Weekly रीडिंग है तो देखिए कुछ ऐसे नेगेटिव नहीं होता हुआ दिख रहा है और इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि आप कॉन्शियसली अगर एफर्ट करेंगे तो एक पॉजिटिव बैलेंस ला भी पाएंगे। तो अवेयरनेस बहुत सारी चीज़ों को ठीक करती है और इसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा अवेयर रहते हैं, कॉन्शियस एफर्ट करते हैं, इन चीज़ों को पॉजिटिवली डील करते हैं, तो इस वीक को भी आप और बेहतर कर पाएंगे। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है जॉय एंड स्टेबिलिटी का कार्ड है। तो यहाँ पे देखिए ये कार्ड यही आपको रिमाइंड करा रहा है, यहाँ पर यही मैसेज दे रहा है कि जो जॉय, जो स्टेबिलिटी आप चाहते हैं वो डेफिनेटली आपको मिल सकती है, लेकिन थोड़ा सा ओवरऑल ही दोनों ही फ्रंट्स में आप एक बैलेंस ज़रूर मेंटेन करके रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ कप्स और टेन ऑफ कप्स का कार्ड Tarot में कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन, कंटेंटमेंट की बात करता है और कुछ ऐसा ही ब्रॉडर लेवल के लिए इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, रीजन सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें आपकी खुशी, आपकी सेटिस्फेक्शन का रीज़न नहीं है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी, पैसे से रिलेटेड कुछ इश्यूज, मसले रहेंगे, हो सकता है रहे, हो सकता है ना रहे, हो सकता है बहुत गेन फ़ायदा हो फाइनेंशियली या फिर मनी वाइज, लेकिन कहीं फिर से मैं कहूँगी वो रीज़न आपकी हैप्पीनेस का नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कहीं जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, या फिर और भी जो आपके प्रोफेशन से कनेक्टेड हैं, उनके साथ ज़्यादा आपकी इंटरेक्शंस हो रही हैं, बातचीत हो रही हैं। कभी-कभी होता है ना कि मीटिंग्स भी रेस्टोरेंट में होती हैं जहाँ पे खाना पीना भी चलता रहता है, फन मज़ा मस्ती भी होता है और साथ ही साथ काम भी चलता रहता है। तो कुछ इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं और कुछ के लिए हो सकता है इंटेंशनली आप अपने you know colleagues, को वर्कर्स के साथ अपना बॉन्ड बेहतर करना चाह रहे हैं, कहीं उनके साथ आप कॉफ़ी के लिए जा रहे हैं, लंच डिनर के लिए जा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जिस भी चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे वो कंप्लीट हुई, आपको किसी लेवल पे सक्सेस मिली, विक्ट्री मिली और अपनी सक्सेस विक्ट्री को अपने कोलीग्स, कोवर्कर्स या फिर अपने क्लोज वंस, लव्ड वंस के साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो जो भी रीज़न रहे, कहीं एक हैप्पी जॉयफुल एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप चीज़ों से, लोगों से, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस से एस्केप कर रहे हैं। कितनी बारी होता है ना, कोई इशू, कोई प्रॉब्लम है, हम खुद को भी नहीं एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि हमें लगता है कि अगर हमने इस चीज़ को एक्नॉलेज किया हम परेशान होंगे और कहीं फिर से मैं कहूँगी हम उसको अवॉइड करते रहते हैं, इग्नोर करते रहते हैं, इस चीज़ को भूल जाते हैं कि कॉन्शियस लेवल पे किसी भी चीज़ को इग्नोर करने से वो चीज़ कहीं ठीक नहीं होती, कहीं बैक ऑफ the mind में हमें वो चीज़ परेशान करती रहती है और अदरवाइज़ भी वो प्रॉब्लम हमारी बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है और एक टाइम आता है कि वो इतनी बड़ी हो जाती है कि हम उसको सॉल्व ही नहीं कर पाते हैं। इंग्लिश में एक कहावत है, stitch in time saves nine. तो जब हल्के फुल्के इशू होते हैं, प्रॉब्लम होती है, हम उसी टाइम उसको रिजॉल्व कर लेते हैं, अपफ्रंट होके डील कर लेते हैं, तो बहुत सारी परेशानियों के होने से हम खुद को बचा लेते हैं। तो देखिए इस कार्ड का आपके लिए यही मैसेज है कि आप चीज़ों से एस्केप ना करें, इग्नोर ना करें, अवॉइड ना करें, क्योंकि इस वीक तो फिर से मैं कहूँगी आप अवॉइड कर लेंगे, लेकिन आगे चल के आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं चीटिंग की भी बात करता है, तो हो सकता है कि कोई इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में है जो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली आपसे डील कर रहे हैं, उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं। और अगर ऐसा आप भी किसी की भी तरफ से पाएँ तो ज़रूर कॉशियस रहें, कॉन्शियस रहें। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपने सबको ही डाउट करना शुरू कर देना है, सबको you know उस नज़र से देखना शुरू कर देना है, बट कभी-कभी किसी इंसान के लिए हमारी गट फीलिंग, हमारी इंट्यूशन हमें वार्न कर रही होती है, लेकिन हम उस वार्निंग को इग्नोर करते हैं और फिर भी हम उनसे कनेक्ट करते हैं, फिर भी हम उनसे डीलिंग करते हैं और फिर बाद में हमें बड़ा बुरा लगता है कि यार मुझे पहले से ही लग रहा था कि ये ठीक नहीं है या you know इनके इंटेंशंस ठीक नहीं है, मैंने उस टाइम क्यों नहीं इस चीज़ को अवॉइड किया। तो इस चीज़ का भी आप ख्याल रखें। और अगर आपको लगे, फिर से मैं कहूँगी कि आप थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, अगर आपके इंटेंशंस ठीक हैं तो वो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपके इंटेंशंस ठीक ना हो तो खुद को भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बैलेंस का कार्ड है। तो जितना आप बैलेंस हर चीज़ में मेंटेन करके चलेंगे इस वीक, उतना ही इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। यानी कि ना ही आपने कोई चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा करनी है, ना ही आपने कोई चीज़ ज़रूरत से कम करनी है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कोई चीज़ आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है, स्ट्रेस टेंशन दे सकती है। अब देखिए जब भी ये कार्ड आता है ना, हम यही कहते हैं कि एक्सटर्नल फ्रंट पे हो सकता है कि प्रॉब्लम इशू इतना बड़ा ना हो जितना कि आपने अपने मन में उसको बना लिया है। अब इक्का दुक्का लोगों के लिए जेन्युइनली हो सकता है कि बड़ी प्रॉब्लम है, बट you know overall के लिए ये कार्ड फिर से मैं कहूँगी आपके you know चीज़ों को लेकर ज़्यादा ओवर थिंक करने की, चीज़ों को लेकर ज़्यादा अपने मन में बड़ा बनाने की और उसी वजह से परेशान होने की बात करता है। अब देखिए जब भी, भी एक्सटर्नल फ्रंट में ना हमारे हिसाब से कोई चीज़ ना हो रही हो, नॉर्मली मैं आपकी बात नहीं कर रही हूँ एक्वेरियस, ये ह्यूमन माइंड होता है वो एक वर्स्ट आउटकम फ्यूचर के लिए इमेजिन करता है, विजुलाइज करता है और ख़ुद को परेशान करना शुरू कर देता है और ये भूल जाता है कि ये रियलिटी नहीं है, ये तो जो भी एक्सटर्नल फ्रंट पे हमारे हिसाब से नई चीज़ें हो रही हैं उसके बेसिस पे हमने सोच लिया और इस सोच को ही हम सोच सोच के परेशान हो रहे हैं। और अगर आप भी कुछ ऐसा ही पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। देखिए जब भी, भी कोई इशू कोई प्रॉब्लम होती है ना, तो अगर थोड़ा सा पॉज करके हम उस प्रॉब्लम से अपने माइंड को हटा के इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, क्या इसका सल्यूशन हो सकता है, उस पर फोकस करते हैं तो हमें उस प्रॉब्लम का सल्यूशन भी मिलता है, हम उसको सॉल्व भी कर पाते हैं, चीज़ों को भी बेहतर करते हैं और फिर हमें बड़ी अच्छी फीलिंग होती है कि हम इस प्रॉब्लम में से बाहर निकल गए या फिर कैसे हमने खुद को बाहर निकाला, अपनी विजडम पे हमें you know गर्व होता है। तो अगर इस तरीके की एनर्जीज रखेंगे ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। लेकिन अगर आपने अपने मन में जो भी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं उनको नेगेटिव एनर्जी देते रहे और इसको चेक करके नहीं करेक्ट किया तो फिर आप परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कहीं पर्सनल फ्रंट में भी मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ इशू है, कुछ मसला है। फोर ऑफ कप्स का कार्ड इनफैक्ट कहता है कि आसपास सब कुछ ठीक ठाक है, कुछ मेजर प्रॉब्लम, कुछ मेजर इशू नहीं है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय, वो सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रही है। होता है ना कभी कभी हमें लगता है कि हमें समझ में ही नहीं आ रहा है यार क्यों मन ख़राब हो रहा है, क्यों किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है।
और अगर ऐसा आप भी पाएँ एक्वेरियस, तो कॉन्शियस एफर्ट करके कोई ऐसी एक्टिविटी में खुद को ज़रूर इन्वॉल्व करें जो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आए, जो आपको आपके गोल मकसद के लिए मोटिवेट करे। क्योंकि देखिए कभी कभार ऐसी एनर्जीज हों कोई बात नहीं, लेकिन अगर हम इन्हीं एनर्जीज़ में बहुत ज़्यादा टाइम तक के लिए रह लेते हैं तो फिर एक इनर्शिया वाली सिचुएशन आती है, हम इसी में ही और डीप जाते जाते हैं और एक टाइम आता है कि हम इस एनर्जी में से खुद को निकाल नहीं पाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी वंस इन अ वाइल वाली चीज़ है, कोई बात नहीं, नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। कोशिश करें कि कैसे आप you know खुद को खुश कर सकते हैं या फिर कौन सी चीज़ें आपको खुशी देती हैं, हैप्पीनेस देती हैं। आप फोर्स करके खुद को उसमें इन्वॉल्व करें, उसमें पार्टिसिपेट करें। आप देखेंगे कि इनिशियली थोड़ा सा आपको मुश्किल लगेगा, लेकिन थोड़े टाइम बाद आपको अच्छा लगना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके की you know चीज़ों का इस वीक ज़रूर ख्याल रखें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए नर्चर का कार्ड है। तो देखिए जो मैं आपको अभी कह रही थी वही गाइडेंस का भी कार्ड कह रहा है कि जो भी चीज़ें आप इंजॉय करते हैं, जो भी चीज़ें आपको हैप्पीनेस देती हैं, आपने खुद को फोर्स करके, कॉन्शियस एफर्ट करके उसमें खुद को इन्वॉल्व करना है। स्टार्टिंग में फिर से मैं कहूँगी थोड़ा सा आपके लिए डिफ़िकल्ट रह सकता है। डिफ़िकल्ट not कि हाँ भाई बड़ी कोई परेशानी हो रही है, होता है ना कभी कभी हमारा मूड ठीक नहीं होता तो हमारा मन ही नहीं करता उस एनर्जी में से बाहर निकलने का। और अगर कोई दोस्त फोर्स करके बाहर ले जाए, पहले तो उससे लड़ाई होती है और फिर हम थोड़ा रेजिस्ट करते हैं, थोड़े टाइम बाद हम उसको बोलते हैं यार अच्छा हुआ तुम बाहर ले आए, अब यहाँ पर कोई दोस्त नहीं आने वाला, यहाँ पर आपने ही खुद को फोर्स करके you know इस एनर्जी में से बाहर निकालना है। I hope आप समझ पा रहे हैं मैं आपको क्या कह रही हूँ, और इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक ठीक ठाक जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत लॉजिकली, बहुत माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं इमेच्योर लॉजिक रह सकता है, इमेच्योर रीजनिंग रह सकती है, और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि बहुत क्यूरियस हो रहे हैं चीज़ों को लेकर और नॉलेज गेन करना चाह रहे हैं और स्किल अपडेट करना चाह रहे हैं। टेक्निकल वर्क आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और कुछ पाइसेस के लिए ये भी हो सकता है कि थोड़ा सा इरिटेशन, थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन हो रही है। और किसी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं तो या तो डिले रहेगा यानी कि पोस्टपोन हो जाएगा, इस वीक आपको नहीं मिलेगा, और अगर मिल भी गया तो वो एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन नहीं लाता हुआ दिख रहा है। फिर से आपको थोड़ा सा इरिटेट ये मैसेज, ये न्यूज़, फ़ोन कॉल, ईमेल कर सकती है। Overall page of swords is not a negative card. ये कार्ड सिर्फ थोड़ी you know एक इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन की बात करता है और ओवर या फिर मैं कहूँगी इमेच्योर तरीके से लॉजिकल चीज़ों को लेकर होने की बात करता है। और इन्हीं एनर्जीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट कर लेंगे, कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस अगर आप लें तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से ज़रूर बात कर लें, जिनको आप ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर डिस्कस कर लें, तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। नहीं तो फिर ये वीक तो नहीं आपको एहसास होगा, लेकिन आगे चल के आपको ऐसे लग सकता है कि आप ज़्यादा मैच्योर डिसीजंस ले सकते थे, ज़्यादा मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर सकते थे। एंड येस, एक और बात ये कार्ड कहता है, आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़ा टॉन्टिंग वे में ताना मार के बात कर रहे हैं, ऐसा भी अगर आप पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि इस वीक नहीं एहसास होगा, बाद में एहसास होगा और फिर तब कुछ नहीं कर पाएंगे। और Tarot का मकसद ही ये है कि आप इससे गाइडेंस लें, चीज़ों को बेहतर करें और बाद में आप बुरा ना फील करें या आपको किसी भी चीज़ को लेकर अफसोस ना हो। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि माइनर फ्रस्ट्रेशन या फिर मेजर भी फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, गुस्सा किसी भी चीज़ पे पर्सनल फ्रंट में आपको रह सकता है, लेकिन जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है आप उसको कहीं अपने ऊपर नहीं हावी होने दे रहे हैं। आप बहुत लविंगली, बहुत कंपैशनेटली, बहुत सब्र के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और देखिए ऐसी एनर्जीज़ में जब हम रहते हैं तो बहुत सारे इश्यूज़, प्रॉब्लम्स जो हो सकती हैं, गुस्से से जब हम चीज़ों को डील करते हैं उनको अवॉइड कर पाते हैं। तो देखिए बहुत अच्छी बात है। और दूसरी बात, आप बहुत will power, determination के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं। कोई भी चीज़ बियॉन्ड द पॉइंट आपको बॉदर नहीं कर पा रही है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि अगर थोड़ी बॉदरसम है भी, अगर थोड़ी परेशानी वाली है भी, तो आप परेशान नहीं हो रहे हैं। आप बहुत इत्मीनान रखते हुए, बहुत you know positively या फिर मैं कहूँगी बहुत स्ट्रांगली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बिलीव एंड सक्सीड का कार्ड है। तो बहुत ही क्लियर मैसेज है कि कोई भी चीज़ जिसको आप पाना चाहते हैं आप डेफिनेटली उसको पा सकते हैं, बट उसके लिए शर्त सिर्फ ये है कि सबसे पहली बात आपका माइंड उसको कंसीव करे और फिर बिलीव करे, यानी कि आपको हंड्रेड परसेंट विश्वास होना चाहिए कि आप इसको अचीव कर लेंगे। और अगर आपको ये विश्वास हो गया तो फिर से मैं कहूँगी आप उसको अचीव कर लेंगे। यही कार्ड आपको मैसेज देना चाहते हैं।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।